अधिती विद्वानों को लेकर सरकार की मुसीबते बढ़ती जा रही है। भी सरकार के खिलाफ महिलाओं ने मुंडन करा कर विरोज जताया था अधिती विद्वानों ने सरकार पर वादा खिलाफी का आरोप लगाया और कहा कि सरकार वचन पत्र में किये वादों को ये नहीं निभापा रही है सरकार ने उन्हें नियमित करने का वचन दिया था जो कि अब तक पूरा नहीं किया गया है अगर सरकार ने उन्हें लियमित नहीं किया तो प्रदशन जारी रहेगा सरकार आज तक 84 दिन हो गया हम लोग यहां धरने पे हैं उनके एक भी नुमाइंदे हमारे पास नहीं आए हैं कि हम किस हालत में यहां पे हैं पिछले 19 तारीक को मेरी बहन ने मुंडन किया हैं उसके बाद भी कोई टस से मस नहीं हुआ है सरकार चाहती क्या है हम से हम इतने परेलिक होकर बेरोजगार कर दिया है और कल बोलते हैं 1200 आज बोलते हैं 1300 है क्या है चल कर रहे हमारे साथ जूटे वादे हैं उनके उनका कहना है कि सब अंदर होएंगे सब बाहर तो है अंदर कैसे होएंगे पिछले तीन मैने से हम यह बाहर हैं और क्या चाहते हैं बेरोजगार हो गया है हम परेलिक के बेरोजगार